नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। आज जब हम सभी को ये खबर मिली कि विराट कोहली टी ट्वेंटी से अब पूरी तरह से कप्तानी से हट रहे हैं और वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी नहीं करेंगे, तो इस पर हर कोई पूरी तरह से हैरान हो गया और सभी जानना चाहते थे कि आखिर विराट कोहली ने ये फैसला क्यों लिया है। दोस्तों, हालांकि ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है कि आखिर विराट कोहली ने इस पर ऐसा क्यों फैसला लिया है, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि के राहुल का इस पर बहुत बड़ा बयान आया है और के राहुल ने अपने बयान से एक बेहद ही चौंका देने वाला खुलासा किया है। इसलिए आप सभी को हमारी इस वीडियो को अंत तक देखना चाहिए, क्योंकि के राहुल ने खुलकर विराट कोहली के इस तरह से कप्तानी छोड़ देने पर बहुत ही बड़ा बयान आया है। जी हां, आपको बता दें के राहुल ने अपने बयान में कुछ बातें बिल्कुल क्लियर कर दी है और उनका मानना है कि विराट कोहली जो कुछ भी कर रहे हैं वो भारतीय टीम की प्लानिंग के अंतर्गत आता है। उनका ऐसा मानना है कि इस टाइम पर कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि बेहद ही शानदार फॉर्म में हैं और इसके अलावा विराट कोहली की जो फॉर्म थी वो लगातार लचर हो रही थी और विराट कोहली को भी ऐसा महसूस हो रहा था कि कहीं ना कहीं उनकी कप्तानी के ऊपर दबाव की वजह से ही विराट कोहली अपनी परफॉर्मेंस में सुधार नहीं कर पा रहे हैं। और इसके अतिरिक्त के राहुल का ये भी मानना है कि विराट कोहली को शायद ऐसा लगता है कि विराट कोहली बिना कप्तानी के अच्छी परफॉर्मेंस तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ वो रोहित शर्मा या फिर के राहुल की कप्तानी में बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसी वजह से के राहुल का मानना है कि शायद इसी वजह से विराट कोहली इस समय पर कप्तानी छोड़ने का फैसला ले रहे हैं। इसके अलावा के राहुल ने कहा है कि विराट कोहली का ये निजी फैसला है, विराट कोहली के ऊपर किसी भी तरह से कोई दबाव नहीं डाला गया है। विराट कोहली खुद चाहते थे कि वो भारतीय टीम की अब कप्तानी ना करें और इसी वजह से विराट कोहली ने ये फैसला लिया है। दोस्तों, के राहुल का ये बयान ऐसे टाइम पर आया है जब विराट कोहली ने अचानक से ही अनाउंसमेंट कर दी कि वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट से हमेशा के लिए कप्तानी छोड़ देंगे। हालांकि ये भी अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि अब विराट कोहली के बाद भारत का अगला कप्तान कौन बनेगा, लेकिन दो नाम सबसे ऊपर है, पहला रोहित शर्मा और दूसरा के राहुल। देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि दोनों में से बीसीसीआई किसको कप्तान बनाती है। बीसीसीआई की बात करें तो बीसीसीआई ने इस पर यह घोषणा की है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद ही ये फैसला लिया जाएगा कि आखिर भारत का नया कप्तान किसे बनाया जाए। अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में के राहुल की परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो उनको निश्चित तौर पर कप्तानी मिल जाएगी, या फिर रोहित शर्मा की परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो फिर रोहित शर्मा को ही नया कप्तान बनाया जाएगा। लेकिन यहाँ पर कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका पत्ता बिल्कुल साफ कर सकता है, जिसमें शिखर धवन पूरी तरह से टॉप पर हैं, क्योंकि शिखर धवन को टी ट्वेंटी में मौका नहीं मिला है, इसी वजह से शायद शिखर धवन को कप्तानी भी नहीं मिलेगी। तो इस तरह से दोस्तों के राहुल ने विराट कोहली के अचानक से संन्यास ले लेने पर बेहद ही बड़ी घोषणा की है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।